दोस्तों, मैं नवेद आलम, आप देख रहे हैं the message news में बिहार की टॉप खबरें। दोस्तों, आज हो चुका है शनिवार 14 अक्टूबर 2023। आइए देखते हैं पूरे बिहार की फटाफट अंदाज में टॉप खबरें। बिहार के मधेपुरा में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक संग टीचर और बच्चे में सेल्फी लेने की होड़। मधेपुरा में स्कूलों के निरीक्षण पर आए मुख्य सचिव विद्यालयों के हर कोने का लिया जायजा। बिहार के बक्सर ट्रेन हादसा से पहले इस परिवार ने बच्चियों के साथ ली थी आखिरी सेल्फी। चले थे चार, अब बचे दो। ट्रेन पलटते ही खिड़की से बाहर गिरी मां और बेटी। पिता और एक बेटी का फिलहाल अस्पताल में इलाज जारी। बिहार के बक्सर रेल हादसा के बाद ग्राउंड जीरो पर रही बीजेपी की टीम। बक्सर में अश्विनी कुमार चौबे, प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के साथ बीजेपी के नेता पूरी तरह रहे एक्टिव। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुआवजे की की घोषणा। बिहार में आरजेडी ने चार नए राष्ट्रीय प्रवक्ता को किया नियुक्त। पार्टी के महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी ने नई सूची की जारी। जेएनयू में छात्र संघ चुनाव लड़ चुके जयंत जिज्ञासु को मिली जिम्मेदारी। बिहार में नई शिक्षक नियमावली के कई बिंदु पर आपत्ति, शिक्षक संघ ने विभागीय परीक्षा का किया समर्थन। तीन बार एग्जाम में फेल होने पर सेवामुक्त करने का हो रहा है विरोध। बिहार में अब दो डिप्टी सीएम बनाने की मांग, चिराग पासवान बोले मुसलमान और अति पिछड़ा वर्ग को मिले मौका, कहा एसटी राष्ट्रपति हो सकती है तो उप मुख्यमंत्री क्यों नहीं। बिहार के कटिहार मेडिकल कॉलेज में आयकर विभाग की रेड, आय से अधिक संपत्ति का मामला। बारह से अधिक अधिकारी के साथ साथ एसएसबी के 24 से अधिक जवान टीम में शामिल। बिहार में जातीय गणना आंकड़े जारी होने के बाद पप्पू यादव ने सीएम नीतीश कुमार से तीन डिप्टी सीएम बनाने की किया मांग। वहीं बोले सभी समाज का होना चाहिए प्रतिनिधित्व, लड़ते रहेंगे गरीबों और दलितों की लड़ाई। बिहार में बीएड डिग्री धारकों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई, कक्षा एक से पाँच तक शिक्षकों की नियुक्ति का मामला, अभ्यर्थियों की ओर से प्रशांत भूषण रखेंगे पक्ष। बिहार में अब ऑटो किराया 40 प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव, ऑटो चालक संघों ने महंगाई का दिया हवाला, संघ ने कहा मंजूरी नहीं देने पर भी बढ़ाएंगे किराया। बिहार के भागलपुर सुंदरवती महिला महाविद्यालय के छात्रों ने कॉलेज गेट पर जमकर किया हंगामा, कॉलेज में नहीं है मूलभूत सुविधाएं, अपनी मांग को लेकर प्राचार्य का किया घेराव। बिहार के मधुबनी में लोन देने के नाम पर 50 लाख की ठगी, फर्जी कंपनी बनाकर महिलाओं से लिए तीन तीन हजार एडवांस, लोन देने के दिन कंपनी हुआ फरार।
बिहार के सीवान में इनकलाबी नौजवान सभा ने बिजली विभाग के खिलाफ निकाला मार्च, वहीं मोदी सरकार को घेरा, कहा 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली और बिजली बिल की गड़बड़ी को लेकर की जमकर नारेबाजी। बिहार के बेतिया नगर निगम के सत्रह वार्डों के लिए बनी योजनाएं, महापौर गरिमा देवी ने कहा विकास कार्य को समय पर करें पूरा, कमी रहने पर की जाएगी कार्रवाई। बिहार के बांका में इंडियन ऑयल के टैंकर में बने तहखाने से मिली शराब, बांका में उत्पाद विभाग ने की 50 लाख की अंग्रेजी दारू जब्त, चालक हुआ फरार। बिहार के बेगूसराय में सरकारी स्कूल के प्रधान अध्यापक पर छेड़खानी का आरोप, माध्यमिक विद्यालय भरा में ग्रामीणों ने तालाबंदी कर किया हंगामा, वहीं पुलिस हिरासत में लेकर प्रधान अध्यापक से कर रही है पूछताछ। बिहार के पूर्णिया जिले के रुपौली कुर्सेला मार्ग पर बाइक के आमने सामने की टक्कर में दो घायल, बाइक के पर्चे उड़े, वहीं जीएमसीएच में दोनों का चल रहा है इलाज। बिहार के पूर्णिया जिले के रोटा में ऑटो से हो रही थी शराब तस्करी, पैसेंजर सीट के नीचे बना था तहखाना, वहीं पुलिस के डर से महिला और पुरुष तस्कर शराब की खेप चोरकर हुआ फरार। बिहार के दरभंगा में पिछले 24 घंटे में मिले डेंगू के तीन मामले, दरभंगा में पॉजिटिव मरीजों की संख्या पहुंची छियानवे, दो मरीजों का वार्ड में चल रहा है फिलहाल इलाज। बिहार के आरा में अनशन पर बैठे होमगार्ड अभ्यर्थियों की तबीयत बिगड़ी, 2011 में सफल अभ्यर्थियों को नहीं मिली नियुक्ति, कहा अगर सरकार नहीं सुनेगी तो अनशन रहेगा जारी। बिहार के भागलपुर कजरेली थाना क्षेत्र में सिलेंडर हुआ ब्लास्ट, खाना बनाने के दौरान हुआ हादसा, लाखों का सामान जलकर हुआ राख। बिहार के सासाराम डीएम नवीन कुमार का पहला जनसंवाद, छह घंटे तक लोगों से की बात, अधिकारियों ने दी विकास योजनाओं की जानकारी, सभी पंचायतों में जीविका भवन बनाने का दिया निर्देश। बिहार के पूर्णिया में जातीय गणना रिपोर्ट के खिलाफ राष्ट्रीय लोक जनता दल का धरना, सरकार पर लगाए आंकड़ों से छेड़छाड़ का आरोप, दी आंदोलन की चेतावनी। बिहार के पटना में डेंगू का कहर, डेंगू मरीजों की संख्या 4000 पार, इस सीजन में अब तक अंठानबे सौ छियानबे तो पटना में तैंतालीस सौ चौंतीस मिले मरीज। बिहार के अररिया के बोची पंचायत के ऐतिहासिक कामदबारी खेल मैदान को लेकर बैठक किए ग्रामीण, कामदबारी खेल मैदान में कचरा भवन निर्माण का ग्रामीणों ने किया विरोध।
दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पर आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ अगर हमारे यूट्यूब चैनल में अभी तक सब्सक्राइब नहीं हुआ है तो सब्सक्राइब कर लें, या फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को लाइक, फॉलो और शेयर करें। दोस्तों अगर आप फॉलो करेंगे, ऊपर फॉलो का निशान होगा, आप क्लिक कीजिए। अगर आप फॉलो करेंगे तो हर रोज़ आपको हमारे द्वारा वीडियो अपलोड होकर सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। चलिए दोस्तों आज बस इतना ही तक, इजाज़त दीजिए।